अगर एक्जाम्स में मैंने जितने सोचे थे उतने मार्वस आगे या फिर जिस परसन को मैं बहुत प्यार करती उसमें सामने से आके प्रपोस कर दिया या फिर मुझे जितनी सैनरी की जॉब चाहिए थी exactly नहीं उससे भी ज्यादा सैनरी की जॉब मिल गई या फिर बिजनस के अंदर प्रॉफिट सी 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 प्रॉ चार साल से कोशिश करें बिजनस सिंटम करने की लेकिन कोई मदद नहीं मिल रही हो एसी सिचुवेशन में जब आप खुछ रहते हैं उसको मोलते हैं चैलेंजिंग तो अच्छा सब कुछ हो रहा हो तो तो कोई भी खुछ रह सकता है और बगवान अगर आपको आपकी लाइफ में ऐसे चैलेंजिस दे रहे हैं तो इसमें एक बात तो पक्की है कि आप बहुत स्ट्रॉंग हो वरना चैलेंजिस ऐसे कमजोर लोगों को तो देगा नहीं भगवान नमस्ते एब्रिवन मैं हूँ आपकी हीलिंग कोच फानुप्रिया और आज बात करेंगे साइन्स ओफ हैपिनेस के बारे में कि ये खुश आक्चिली कैसे होते हैं कैसे नहीं होते हैं और जब उल्टा सीधा चल रहा हो लाइफ में तब भी क्या ऐसा कर सकते हैं जिससे नैच्रल स्टेट ओफ माइंड हमारा हैपी रह सके सबसे पहले तो ये बात समझ लो हैपिनेस क्या है एक स्टेट ओफ माइंड है हमारे मन की स्थिती इसको एक एक ग्जांबल से समझता है कि अगर मैंने आज आज आपको गिवववे में गिफ्ट में एक करोड हुपाय देती है ठीक है इमाजन करो वाव कैसा लगेगा मुझ प्रफिनेटली पास ओन करूं तो ये अगर आपको एक गिववे जीते हो मेरे चैनल पर उसमें आपको एक करोड रुपे मिले तन हो ये फेलिंग राइट आउन इन दे कॉमेंस बहुत मजारी राइट वाव सात्वय आसमान पिसारी फिनाशल प्रॉब्लम सौल ऐसा राइट नाओ इमाजिनरी सिचुवेशन है और गॉड फॉर्बिट ऐसा कुछ ना हो पर भगवान कल आपको आके बोलते हैं कि आज आपका लास्ट डे है और यवराज नहीं भगवान खुन अपने दूतों के साथ लेने आया है तो एक करोड की हैपिनेस थोड़ी कम हो जा जाएगी कि क्या करूं एक दिन में एक करोड रुपएगा घर खरी दूंगा उसमें रहने नहीं मिलेगा गाड़ी खरी दूंगा उचलाने नहीं मिलेगी बिजनस के लिए इंवेस्मेंट करूंगा उसके बाद तो पदा नहीं कौन उसको चलाएगा रूपीस राइट कुछ लोग इसमें भी खुश है वो ही तो है समझदार लोग बट मैक्सिमम लोगों के लिए डेफिनेटली वह खुशी कम हो जाएगी यानि कि एक नेगेटिव इवेंट ने आपके उस पॉजिटिव इवेंट को ओवर पावर कर दिया जो पॉजिटिव इवेंट की इस में हमें हमारे दिमाग को ट्रेन करना पड़ेगा की चाहे वह एक करोड वह या ना हो आप asp compound in today यानि कि हमें खुश रहने की हैबिट बनानी पड़ेगी देखो इसको ना पावर अफ सबकॉंशिस माइंड के एक बहुत चौट और अच्छी सी स्टोरी से समझते हैं पीज 173 की स्टोरी है जिसके अंदर ऑथर ऐसा मूलते है कि कुछ सालों पहले मैं एक फार्मर के घर पे जो आइलनेंड में रहते थे वहां पे रुका ठीक है और जो वह फार्मर था ना वह हमेशा ऐस्ता गाता गुन-गुनाता मज़े भी रहता था मैंने उसको कभी दुखी नहीं है जितने टाइंग में रहा वो इंदन सेंस ऑफ यूमर भी अच्छा मज़े कर रहा है तो मैंने उसको पूछा भई तुम्हारी एक खुशी का रास क्या ऐसे कैसे तुम इतना खुश रहते है तो उगा फार्मर ने बूला कि ये मेरी आदत है खुश होना मेरी आदत ह उन्होंने क्या बूला मैं एक्जाक्ली रीड करके बताती हूँ यानि कि हर सुबर और हर रात को ये एक फिक्स काम करते हैं ठीक है कि अपने फैमिली को ब्लेसिंग्स देते हैं उनका जो खेत है वहाँ पे जो कैटल है जो मैल है और जो भी चीजे हैं ठीक है खेत में उनके काम की इतनी उनकी लाइफ है गर और खेत आसपास इतनी लाइफ है जितनी भी लाइफ है उसको ब्लेस करते हैं कि ये सब बहुत अच्छा है ब्लेस करने के बाद भगवान को थैंक यू बोलते है कि थैंक यू मुझे इतनी अच्छी चीज रहने लग गया है काफी सालों से, यानि उन्होंने अपने दिमाग को बोल बोल के, अपने सबकॉंशिस को ट्रेन किया है, उसकी हैबिड बनाई है कि तुझे खुश रहना है, अब देखना, कोई चिर्चिडे इंसान होता है, जिनको छोटे-छोटे बात में बहुत ज्यादा लगता है, कि ऐसी छोटी-छोटी बातों पर हमको तो नहीं आएगा गुस्सा, या नॉर्मल जो भी लोग या उनको तो नहीं आता, इनको गुस्सा आता है, क्यूं? क्यूंकि उन्होंने चिर्चिडापन या एंगर को अपना हैबिट बना दिया है, यानि ऐसी चीजे जिस उसमें साधारन मनुष्य खुश नहीं होता, उसमें खुश नहीं हो सकते हैं, हम क्यूं ऐसी हबिट नहीं बना सकते हैं? दोनों happiness and anger feelings ही तो है, समझ में आयो? ये science है खुश होने का, कि हमें उसको हमारा स्वभाव बनाना है, no matter वाहर जो भी चल रहा है, it is my nature, और वो Every night before you go to sleep and every morning when you wake up, just say this line simply, that I choose happiness and joy today, ठीक है? आपको बस ये बूलके सोना है और ये बूलके उटना है, I choose happiness and joy today, तो बगवान जो है, आपको हर समय, universe जो है, मदद करेंगे, कि आप हर परिस्थिती में happiness and joy को ढून सको, और ये आपका स्वभाव, आपका नेचर, आपकी habit बन स सके, as simple as this, I choose happiness and joy today, simple है, पर बहुत effective है, ये है positivity का और happiness का science, समझ जाओगे, तो लाइफ सुदर जाएगे, I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, वैलेबल लगा होगा, प्लीज, प्लीज, आपके opinions, comments में में मेरे साथ, definitely share करना, I'll be more than happy to read them and respond to them, and हम लोग मिलेंगे next video, make new topic के साथ, till then, keep smiling, stay happy, stay blessed and stay connected.